आज का हमारा विषय यही है कि ये One Nation One Election देश के हित में अगर है जैसा bjp बता रही है, तो फिर इस पर बाकी पार्टियां सहमत क्यों नहीं है? बाकी पार्टियों को क्या One Nation One Election से कोई खतरा दिखाई देता है? अगर है तो वो क्या खतरा है? या भारतीय जनता पार्टी इसका कोई फायदा उठाना चाहती है, जैसा कि arvind kejriwal कह रहे थे अजय आलोक साहब कि भाई अभी तो चुनाव में जाना पड़ता है तो थोड़ी मनमानी कम कर पाते हैं, वरना तो वरना तो पांच हजार रुपए का सिलेंडर और पंद्रह सौ रुपए किलो टमाटर बिके। अब चुनाव है इसीलिए तो मोदी जी को गैस के दाम कम करने पड़े ना, चुनाव नहीं होते राज्यों में तो फिर चलने देते जैसे चल रही है।
देखिए ऐसा है ना सौरभ जी कि arvind kejriwal दिन ब दिन बदहवासी के शिकार होते जा रहे हैं। एक रोड आईटीएन है, इतने पढ़े लिखे हैं, इंटेलिजेंट हैं, पढ़े लिखे को ही राज्य चलाना चाहिए, ऐसे ऐसे कमेंट देते हैं। ऐसे ही बाहर आप निकलिए नोएडा स्टूडियो पे, अपने नोएडा स्टूडियो के बाहर निकलिए, मैं पूछता हूँ, दावे के साथ कहता हूँ, एक आम आदमी रोड पे चलता हुआ पूछिए कि क्या एक देश में एक चुनाव होना चाहिए या बार बार चुनाव होना चाहिए, वो पलट के बोलेगा कि एक ही बार चुनाव होना चाहिए। ये एक आम धारणा देश की जनमानस की है, लेकिन ये केजरीवाल और congress को समझ में नहीं आएगा। उनको संघीय ढांचा और पता नहीं कॉन्स्टिट्यूशन चेंज, अभी तक तो समिति बनी है तो पहले समिति में शामिल हो रहे थे। पहले बयान दिया अधीर रंजन चौधरी जी ने कि भाई हम समिति में, मैंने सोचा था मैं सुझाव दूंगा, ये दूंगा, वो दूंगा, फिर अचानक क्या हुआ भाई, समिति से मैं नहीं जाऊंगा समिति में। गांधी परिवार का फरमान आया, गांधी परिवार का बजानी है, जो गांधी कहे वही सही। तो 1967 तक जब Nehru one nation one election करवा रहे थे और ये प्रावधान था, तो इसका मतलब नेहरू गलत थे। तब अपने तर्कों को अपने ही तर्कों से काटना कोई congress पार्टी arvind kejriwal जैसे लोगों से सीखे। अरे भाई इस पे एक चर्चा है, एक विमर्श है, देश चाहता है कि नहीं, देश का भला होगा कि नहीं। एक नॉर्मल आदमी, रोड चलता आदमी कहता है देश का भला होगा और आपको इसमें राजनीति दिख रही है। अरे ये कहिए, इस चर्चा सुनते ही आप लोग के दिमाग के फ्यूज उड़ गए हैं।
नहीं, उनका देखिए एक एक करके बात करते हैं अजय आलोक साहब। congress पार्टी की बात आप, congress पार्टी की तरफ से आज जितने बयान आए और मल्लिकार्जुन खड़गे साहब जो उनके अध्यक्ष उन्होंने कहा, उनका कहना यह है पहले तो ये कमेटी जो आपने बनाई है जिसमें अधीर रंजन चौधरी जी को जगह दी गई थी, ये कमेटी क्या करेगी ये तो पहले ही तय है, मतलब इसका जो निष्कर्ष निकलना है वो पहले ही तय है। इस कमेटी को ये नहीं बताना है कि One Nation One Election लागू हो या ना हो, इस कमेटी को ये बताना है कि One Nation One Election कैसे लागू हो। तो जब आप पहले ही निष्कर्ष पर पहुंचे तो कमेटी में शामिल होकर फायदा क्या? एक बात, अभी आपने कहा कि सड़सठ तक ये चुनाव प्रक्रिया हमारे देश में थी, खड़गे साहब ने इस पर ट्विटर पर, एक्स पर अपना जवाब लिखा है। उन्होंने कहा उस वक्त तक न तो हमारे देश में इतने राज्य थे, न हमारी इतनी आबादी थी, न इतनी पंचायतों में चुनाव होते थे जितने आज होते हैं।
देश का अगर आधुनिकीकरण होता है, अगर हम पंचायतों में और राज्यों को और राज्यों को राज्य बढ़ाते गए, अगर हम बड़े बड़े राज्य को छोट छोटा करके नए राज्य बनाते गए, पंचायती राज व्यवस्था लागू की, तो क्या इसको आप लोकतंत्र का आधुनिकीकरण नहीं मानेंगे? और क्या इससे हमारे देश को फायदा नहीं हुआ? ये congress पार्टी के समय में भी हुआ, भारतीय जनता पार्टी के समय में हुआ कि नए नए राज्य बने, पंचायती त्रिस्तरीय पंचायत की व्यवस्था की गई, चुनाव की व्यवस्था की गई, तो क्या इससे देश को फायदा नहीं हुआ? तो उसी तरह अगर लोकतंत्र के आधुनिकीकरण के लिए, नए बढ़ते भारत के लिए अगर एक कॉन्सेप्ट आता है One Nation One Election, जिससे लगभग एक लाख करोड़ रुपए की बचत हो सकती है, तो ये करना नहीं चाहिए? जरा किसी आम भारतीय से पूछ लीजिए। लेकिन बाकी पढ़े लिखे लोग जो हैं, सो कॉल आईआईटी रिटर्न हैं, उनको एक, एक साल में बीस बीस चुनाव चाहिए। ये तो मतलब अजीब बात हो गई ना। तो इसको बदहवासी नहीं कहूंगा तो क्या कहूंगा, क्योंकि जैसे ही लोगों ने सुना one nation election तो इनका फ्यूज उड़ गया, ये सोच के कि अब गठबंधन कैसे होगा।
ठीक, आपने कहा कि one nation one election कराने से एक लाख करोड़ रुपए का फायदा भारत को हो जाएगा।
IndiaTV हर वक्त हर जगह डाउनलोड करने के लिए सर्च करें India TV news Google Play Store या ऐप स्टोर पर।